उन्नीस्वी सदी का भारत, जब देश ब्रिटिस सामरज्य का हिस्सा था। गुलामी की प्रतार्णा और विदेशी हुकूमत के शासन में देश, सामाजी, आर्थिक, राजनैति, धार्मिक तथा शैक्षनिक शित्र में राष्ट्री पुनरजागरन के दौर से गुजर रहा था। इस समय देश के अनेक सपूत ब्रिटिश हुकूमत से देश को मुक्त कराने में अपना सर्वस्व लगाय हुए थे और साथ ही एक खुशाल भारत वर्ष का सपना संजो रहे थे। देश के इनही महान सपूतों में से एक थे पंडित मदन मोहन मालविये। महामना कई मायनों में अनन्य थे। विशाल और बहु आयामी व्यक्तित्तों के धनी मालविये जी एक महान समाज सुधारक, निर्भीक स्वतंदरता सैनानी, कुशल राजनेता और आडंबर रहित धर्म परायन व्यक्ति थे। किन्तु इन सबसे उपर थी उनकी दूरदर्शिता। एक खुशाल उन्नत देश की इस्थापना के लिए महामना का इस पच्ट मत्था की देश के नौजवानों को श्रिष्ट उच्च शिक्षा हासिल होनी चाहिए। यद्यपी देश में उच्च शिक्षा की नीव 1857 में ही पढ़ चुकी थी जब बंबई, कलगत्ता और मदरास में विश्व विद्यालियों की इस्थापना की गई। किन्तु उस समय के सभी विश्व विद्याले ब्रिटिश शिक्षा पद्धती का अनुसरन कर रहे थे। जहां पूर्व और पाश्चात्य शिक्षा पद्धतीयों का सोहार्थ पुन सम्मिलन हो। जहां से निकला च्छात्र ज्यान के शितिस पर वैश्विक होते हुए भी अपनी जड़ों से चुड़ा हूँ। वर्ष 1904 मालवी जी के इस विचार को मुर्थ रूप मिलना प्रारम हुआ। मालवी जी ने इस महान यग्य की पूर्थी हे तु एक कावन रुपै का पहला दान अपने पिता से ग्रहन किया। मालवी जी के सत प्रयासों को दो व्यक्तियों का महत्वकुन सहयोग मिला। श्रीमती एनिबैसेन तथा महराजा दरभंगा। दोनों ने ततकालीन ब्रिटिस सरकार से रॉयल चार्टर के तहर हिंदू विश्व विद्याले की इस्थापना की मालवी जी की मांग का समर्थन किया। श्रीमती एनिबैसेंट ने 1891 से संचालिर सेंटरल हिंदू कॉलेज को काशी हिंदू विश्व विद्याले को सौप दिया। चार फरवरी 1916 दिवस बसंत पंचमी मालवी जी का स्वपन सापकार हुआ जब हजारों लोगों की उपस्तिती में वाइस राय लाड़ होर्डिंग ने काशी हिंदू विश्व विद्याले की नीव रखी। रियासतों के राजाओं से लेकर आमादमी तक, उद्ध्योग पतियों से लेकर ग्रामिन क्रिशक तक, संपून देश से आर्थिक सहयोग लेकर मालवी जी ने इस महान परिसर का निर्मान किया। लगबग 1360 एकर के विशाल भूभाग पर फैला यह विश्व विद्याले वास्तु शिल्प का एक बहतरीन नमुना है। विश्व विद्याले का अभिन्यास एक उगते सूर्य के समान है। भारतिय दर्शन के अनुसार उगता सूर्य ज्यान के फैलते प्रकाश का धूतक है। मुख्य द्वार सिंग द्वार से प्रवेश करने के साथ ही यहां का परियावरण मन को आकरशित करने लगता है। सूनियोजित स्वच्छ सडकें, सडक के दौनों किनारे व्रक्षों की कतार, कहीं फूल से लदी लताएं और जाडियां तो कहीं मौसमिल फलों से लदे व्रिक्ष। और इन सभी के बीच से झागते, पुराने तथा नए इस्थापत्य के प्रतीक, विभिन्न भवन और इमारते। शिक्षा से चरित्र निर्माण और बहतर नागरिक बनाने के मालवी जी के विचारों के अनुरूप यह विश्व विध्याले दुनिया का संभावत है, अकेला विश्व विध्याले है, जहां नर्सरी और प्राइमरी से लेकर पीच डी और पोस्ट डॉक्टोरल तक की शिक्षा उपलब्द है। इस अनुठे विश्व विध्याले में एक ही परिसर के भीतर, तीन महत्वपून संस्थान, पंधरा संकाय, 119 विभाग, एक कॉलेज, तथा अनेक अंतर विश्यक केंद्र हैं। विश्व विध्याले से संबद्ध है वारानसी में संचालित, चार महा विध्याले तथा तीन विध्याले आधुनिक चिकित्सा और भारतिय चिकित्सा पद्धती आयुर्वेद, दोनों चिकित्सा पद्धतियों के अध्ययन और अनुसंधान का किंद्र है चिकित्सा दंत विज्ञान संकाय कारेरत हैं। अपने 11 विभागों के साथ देश के क्रिशे शित्र में अध्ययन तथा अनुसंधान में अतुरनी योगदान दे रहा है। पश्चात भी अनेक रूपों में काशी हिंदु विश्व विद्याले से संबद है। इंसंस्थानों के अतिरिक्त, विभिन संकाय, ज्यान के विभिन प्रारूपों के अध्ययन के केंद्र है। 21 विभागों तथा 5 अंतर विश्यक केंद्रों के साथ कला संकाय, विश्व विध्याले का सबसे बड़ा संकाय है। मानव के सामाजिक जीवन के अध्ययन के अवसर उपलब्द कराता है सामाजिक विज्ञान संकाय, यहां 5 परंपरागत विभागों के अतिरिक 5 केंद्र कारिरत है। वित्त, व्यापार एवं वानिज्य पर अध्ययन के लिए वानिज्य संकाय तथा प्रभंद संकाय है मानव जीवन के कलापक्ष के अध्ययन हेतु द्रिश्य कला संकाय, संगीद एवं मंच कला संकाय कारेरत है काशी हिंदू विश्य विद्याले का विधी संकाय, कानून, मानवाधिकार और राष्ट्रिय तथा अंतरराष्ट्रिय विधी के अध्ययन का प्रमुक गेंद्र है शिक्षकों के शिक्षन प्रशिक्षन, शिक्षन की नवीन पद्धतियों तथा मुल्य आधारित शिक्षा के अध्ययन का स्थल है शिक्षा संकाय आधुनिक विज्ञान की लगबग सभी शाखाओं के अध्यायन की स्थली है काशी हिंदू विशु विद्याले का विज्ञान संकाय 15 विभाग तथा 6 केंद्रों को संचालित करते हुए विज्ञान संकाय का इस्थान देश के अगरणी विज्ञान अध्यायन संस्थानों में है प्राचीन धर्मशास्त्रों, अध्यात्मिक ग्रंथूं तथा संस्कृत भाशा और साहित्य के अध्यायन हेतू संस्कृत, विद्या, धर्म, विज्ञान, संकाय का गठन मालवी जी के विचारों के अनुरूप किया गया था महिला शिक्षा पर महामना का अक्तिधिक जोड़ था और उनके इनी विचारों के अनुरूप महिला महाविद्याले की इस्थापना की गई विश्व विद्याले का एक और परिसर मिर्जापुर जीले में बरकच्छा में इस्थित है दक्षिल परिसर की इस्थापना का उद्देशिव प्रदेश के पिछडे शेत्र में नौजवानों, महिलाउं और समाज के कमजोर वर्ग के लोगों के लिए शिक्षा तथा प्रशिक्षन के अवसर उपलब्द कराना है विश्व विद्याले के वातावरण में विज्ञान, कला और दर्शन के अनूठे सम्मिलन का अप्रतिन उधारण है यहां का कुलगी यह देश के महान वैज्ञानि डॉक्टर शांती स्वरूद भटनागर के कवी रिदय से प्रस्पुटिर रचना है काशी हिंदो विश्व विद्याले को एशिया के सबसे बड़े आवासी विश्व विद्याले होने का कौरव भी प्राप्त है विश्व विद्याले में देश भर से तथा लगबग 40 देशों के 30,000 से अधिक छत्र नामांकित है परिसर के भीतर अध्यापकों तथा कर्मचारियों के लिए लगबग 1400 वाटर्स हैं बाहर से आए अतितियों के लिए अतिति ग्रह हैं विश्व विद्याले में 80 चत्रावास हैं जिन में लगबग 15,000 से अधिक छत्र निवास करते हैं विदेशी चत्रों के लिए सुविधायों अंतराष्ट्री होस्टल तथा अंतराष्ट्री फ्लैट्स की व्यवस्था है चत्रावासों में सुरक्षा, इंटरनेट तथा मॉड्यूलर किचन के रूप में आधुनिक सुविधाएं उपलब्द हैं स्वस्थ मन और स्वस्थ तन के विकास के लिए चत्रावासों के सामने हैं खेल के विशाल मैदान जहां विभिन्न खेलों की अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्द हैं शारिरिक सौश्टव के लिए आधुनिक मशीनों से युक्त जिम की सुविधा है तो मन की एकागरता के लिए विश्व विध्याले में योग केंद्र भी कारिरत है किसी भी उच्चे शिक्षन संस्थान की श्रिष्टता का एक मापदंड है पुस्तकाले काशी हिंदू विश्व विद्याले के पुस्तकाले में 15 लाग से अधिक पुस्तकों की उपलब्दता है इसके अतिरिक यहां 13,000 ओनलाइन जर्णल, 50,000 इपुस्तकें, डेटाबेस तथा अनेक दुरलब डिजीटल पांडूलिपियां उपलब्द है केंदू यह पुस्तकाले के अतिरिक, विभिन्न संकाय तथा विभागों में पुस्तकाले की एक लंबी श्रंखला है आधुनिक समय के अनुरूप, विश्व विद्याले में साइबर लाइब्रेरी भी है, जिसमें 400 चात्रों के बैठने की सुविधा है चात्रों के स्वास्थ्य संबंदी आवश्यक्ताओं के लिए चात्र स्वास्थ्य संकुल है यहां चात्रों को डॉक्टरों के द्वारा उचित स्वास्थ्य परामर्ष के अतिरिक मुफ्त दवा उपलब्द कराई जाती है चात्र स्वास्थ्य संकुल में रोग निदान की मूलभूत सुविधाएं भी उपलब्द है आवशक्तान रूप सरसुंदरलाल अस्पताल के रोग निदान और स्वास्थ्य परामर्ष संबंदी सुविधाएं भी चात्रों को नहिशुल्क प्रदान की जाती है छत्रों के सर्वांगीन विकास के लिए विश्व विद्याले में अनेक केंद्र कारिरत है विश्व विद्याले परवता रोहन केंद्र, साहस और रोमांज से भरपूर, परवता रोहन तथा साहसिक खेलों का प्रशिक्षन प्रदान करता है विश्व विध्याले में रोजगार तथा मार्गदर्शन ब्यूरो कारिरत है जो छात्रों को बहतर रोजगार के लिए मार्गदर्शन देता है प्लेस्मेंट सेल, विभिन कम्पनियों, संस्थानों और उद्योग प्रतिष्ठानों द्वारा केंपस चैन हेतु सुविधाय उपलब्द कराता है राश्ट्रिय सेवा योजणा द्वारा छात्रों में देश सेवा तथा सामाजिक सरोकारों के प्रति जागरती पैदा की जाती है राश्ट्रिय कैड़िट को छात्रों में अनुशासन तथा देश भक्ती के जज़बे को पोशित करता है अर्ड वाई लर्ड अर्थात अध्ययन के साथ आजीवी का इस कारिकरम के तहट आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों को अन्शकालिक रोजगार उपलब्द कराया जाता है परिसर में बने च्छात्रावासों से बाहर शहर में निवास करने वाले च्छात्रों के सांस्कृतिक उन्नयन का किंद्र है सिटी बेली गेसी चत्रों की किसी भी समस्या के समाधान हेतू सदयवतत पर है विश्व विद्याले का अधिश्ठाता चत्र कल्यान कार्याले अध्ययन अध्यापन के अतिरिक विश्व विद्याले में छात्रों की अनेग, खेलखुद तथा सांस्क्रतिक प्रतिजिताओं और गतिविधियों का संचालन किया जाता है प्रतिवर्ष यहां वार्षिक सांस्क्रतिक कारिक्रम इसपंदन का आयोजन होता है जहां छात्रों के भीतर छुपी, कला, संगी और नृत्ति की प्रतिभा को उचित मंच मिलता है परिसर में समय समय पर होने वाले कला प्रदर्शनी, गीत संगीत कारिक्रम, मेले और उत्सव इसे जीवन्त बनाई रखते हैं प्रतिवर्श आयोजित होने वाले विश्व विद्यालय के समावर्तन समाहरों में छात्रों को देश की महान विभूतियों से दिक्षांत भाषन सुनने का अवसर मिलता है परिसर के केंद्र में इस्थित है आध्यात्मिक्ता का प्रती, भगवान विश्वनात का मंदिर सपेथ संग्वर्मर से बने इस भव्वे मंदिर का निर्माण स्वयम मालविय जी की इच्छानुसार हुआ था विद्यार्थियों में कर्म योग की शिक्षा देने हे तू मालविय भवन में गीता प्रवचन का आयोजन किया जाता है छात्रों में सदाचार और श्रिष्ट नैतिक आचरन के समवर्धन हेतू मालविय मुल्य अनुशीलन केंद्र की इस्थापना की गई है राय क्रिष्ण दास द्वारा इस्थापित भारत कलाभवन दुरलप एवं प्राचीन कलाकृतियों का संग्राले है अपनी तेरह वीथिकाओं में संग्राले देश की प्राचीन और अन्मोल धरोहरों को संजोय हुए है काशी हिंदू विश्व विद्याले संभवत है अकेला विश्व विद्याले है जिसके पास माइक्रू एयरक्राप्ट है इतने विशाल और विस्त्रित परिसर की सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी है काशी हिंदू विश्व विद्याले के प्राप्टोरियल बोड की यहां के जवान सुरक्षा में 24 घंटे मुस्तैद और चौकस रहते हैं कुल्पती के रूप में देश के महाशिक्षाविदों तथा प्रशासकों के नित्रित्तु में विश्व विद्याले निरंतर प्रगती की नई उचाईयों को छूता हुआ अपनी स्थापना के सौवे वर्ष में प्रवीश कर रहा है वर्तमान में विश्व विद्याले के कुशल मृत्रित्तु के गुरुत्तर दाईत्तु का सफलता पुरुवक निर्वाहन कर रहे हैं प्रसित्त शिक्षाविर प्रोफेसर गिरिश चंद्र त्रिपाठी प्रिय विद्यार्थी मित्रों काशी हिंदु विश्व विद्याले पूद्य महामना की तपस्थली, कर्म भूमी एवं हम सब के लिए शद्धा का स्थान रहा है सव वरशों की अपनी सुदीर घजीवन यात्रा में इस विश्व विद्याले ने अपने महनिय योगदान के आधार पर पूरे विश्व में अपनी अप्रतिम छवी एवं उपस्थिती दर्ज कराने में सफलता प्राप्त की है यही वह विश्व विद्याले है जो अपने विद्यारतियों के शैक्षनिक उन्लाइन के साथ साथ उनमें नयतिक्ता उम्चरित्र निर्मा अपना प्रमुख उद्देश मानता रहा है 21 शतापदी के इस दोर में जब भारत पूरे विश्वमंच पर अपनी अलग पहचान बनाने के लिए कदम बढ़ा रहा है उस समय इस विश्व विद्याले का विद्यारति होने के नाते हमारी घूमिका अपने आप महतुकून हो जाती है प्रिय विद्यारति मित्रो इस विश्विद्याले का विद्यारति होना हमारे लिए गवरों का विशय है प्रिय चात्रों चात्राओं यह हमारा शतापदी वर्ष है यह हमारे लिए एक अवसर है हम इसे विश्वमंच पर फिर से प्रतिश्ठापित करने के लिए पूरा प्रयास करेंगे मैं इस अवसर पर आप सबको हार्दीक बधाई देते हुए अपने को गौरवानुईत अनुभो कर रहा हूँ भारत सरकार ने देश सेवा के महामना के अतुलनीय योगदान के प्रति राष्ट की कृतक्यता को फ्यक्त करते हुए भारत रत्न प्रदान किया मालवे जी के परिवार ने यह भारत रत्न, मालवे जी की कर्म भूमी और उनके विशाल परिवार काशी, हिंदू, विश्व विद्याले को सौप दिया उच्चे शिक्षा के इस अनूठे किंद्र का उद्देश्य, महज शिक्षित करना नहीं, बल्कि एक सुसंस्कृत श्रिष्ट नागरिक का निर्मान करना है यहां शिक्षा सिर्फ जीवी को पार्जन का माध्यम मात्र नहीं है, वह मुल्यों और आत्मविश्वास का आधार है यहां ज्ञान का प्रसार ही नहीं, ज्ञान का सुरिजन भी महत्व रखता है अजयारति हो, तुम वीश्वर का ज्ञान चाहते हो, तो अपने मन को पवित्र कर मेरी बातों को सुना आओ, हम अपने मन की ओर भी ज्यान दें देखो, हम देखते हैं कि हमारा मन भी एक अट्यंट आश्चर युमाइभस्त हो है इसकी हमारे मन की विचार शक्ति, कलपना शक्ति, कलना शक्ति, रचना शक्ति, मृति धी बेदा हम सब को चकित करती हैं इन शक्तियों से मनुष्य ने क्या क्या दूंत लिखे हैं कैसे कैसे साथ बनाएं क्या क्या विज्यान निकालें क्या क्या आविश्कार किये हैं असर रहा है ये खुलाश चेज नहीं उपर्द करता है जट जट जयात राम जपरी मत करबर जूत मत भाखे मत पर धनहर मत मत चाखे जियों मत मार वया मत खेरे मत परी सियलक यही ते रोता परी इतने भाख को हमेने स्थाद होगे कि परमात मातू को सुख देगा और मांदेगा और देश का गवरों बढ़ाओ झाल